दोस्तों, सरकारी DNA, जो कि बहुत बड़ा चैनल था, 10.5 मिलियन सब्स्क्राइबर्स के साथ, काफी टाइम की मेहनत थी, यूट्यूब ने बिना किसी रीजन की डिलीट कर दिया, ऐसा लोग कह रहे हैं इंटरनेट, लेकिन इस चीज को डिलीट करने के पीछे, यूट्यूब मतलब 10,50,000,000 सब्सक्राइबर वाले चैनल को डिलीट कर दिया, मुझे खुद 1,000 सब्सक्राइबर करने में एक साल 4 महीने का टाइम लग गया, तो सोचो, क्या गुजर रही होगे उसके ओनर पर, सरकारी DNA के ओनर पर कैसा लग रहा होगा उनको, जब उनके इतने सालों की म इसका क्या कारण है और क्यों यूट्यूब ने ऐसा किया, आज की इस वीडियो में यही बात बताऊंगा, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है टीनू, आप देख रहे हो, चैनल सेवमनीवट, दोस्तों यह चीच जो यूट्यूब ने की है, इसका एक खास रिजन है, जैसे आ आज के टाइप पर, कुछ भी अगर आप गल्द कर रहे हो, या किसी का content copy कर रहे हो, तो बहुत जादा issues है, आपकी चैनल को ड्लीट के आज़ा सकते हैं, यूट्यूब बोलता है कि किसी भी चैनल पर जब तीन copyright strike आती है, तो उसके बाद चैनल को ड्लीट के आज़ाता है, लेकिन सरकारी DNA पर कोई भी copyright strike नहीं थी, सिंगल एक strike में ही चैनल को permanently delete कर दिया गया है, और सोच के देखो 10.5 million subscribers बहुत जादा होता है, बहुत मैनत की थी बंदे ने और ऐसे channel delete कर दिया, सभी लोग ये सोच रहे हैं कि YouTube ने गलती से किया है, या कोई technical issue है, ऐसा कुछ नहीं ये channel finally delete कर दिया गया है, और ये channel अब कभी वापस नहीं आएगा, इसका reason क्या है, जब भी आप इस channel को देख, आपने देखा होगा इस channel को, ये channel provide क्या करता है, ये tutorials provide करता है, जैसे कि आप pen card कैसे apply कर सकते हैं, passport कैसे बना सकते हैं, flight ticket online कैसे book कर सकते हैं, recharge कैसे कर सकते हैं, बन दब आपको सिखाता था हर एक चीद, easy तरीके में, और साथ में सरकारी योजना है, जो सरकारी plans चलते हैं, government jobs आते हैं, उनके बारे में information अपडेट प्रोवाइड करता है, और ऐसा channel delete करता है, किसी का copyright content नहीं यूज करते हैं, फिर भी YouTube ने delete कर दिया, तो इसमें YouTube की पूलिंग क्या होती है, जब हम किसी चीज को टुटोरियल में बताते हैं, मार लीजे मैं आपको बताता हूँ, pen card कैसे apply करें, तो उसमें web page पे जाएंगे, form फिल करेंगे, नाम, father name data, सब कुछ फिल करेंगे, तो वहाँ पर, नाम डाला, email id डाली, mobile number डाला, father name डाला, इस च जो की YouTube की community guidelines के खिलाब है, ये reason दिया है YouTube ने इतने बड़े 10.5 million वाले subscriber based वाले channel को delete करने का, और आप हैरान हो जाओगे ये जानकर, कि अभी जितनी भी tutorials वाले channel है, 99.9% channel है, जो की pulling कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है, कि आपका channel भी खत्रे में है, मैंने अपनी channel पर भी बताया था, how to make pen card for free, या how to apply for geo tower in your village or in your area, तो मतलब मेरा channel भी delete हो सकता है, मतलब मेरे एक साल की महनत, 160 videos, चुटकी बजाती YouTube गायव कर सकता है, तो ये reason दिया है, तो कोशिश कीजिए, पुलिंग मत कीजिए, YouTube की हरे community guidelines को ध्यान में रख कर वीडियो बनाए, ये community guidelines में क्या क्या आजाता है, आप किसी का content copy नहीं कर सकते, कोई भी music use नहीं कर सकते, किसी का, जो copyright हो, तीसरी चीज, आप कोई गाली गलोच नहीं कर सकते, कोई भी porn content नहीं डाल सकते, इस सारी चीजे हैं, कोई violence वाला content नहीं डाल सकते, इस सारी चीजे आती है, community guidelines के खिलाप, और अगर आप इन में से कोई भी एक गलती कर देते हो, तो आपका channel terminate कर दिया जाएगा, YouTube बोलता है कि channel terminate होने से पहले आपको तीन copyright strike मिलते हैं, लेकि यहाँ पर सरकारी DNA को कोई भी copyright strike नहीं दी गई और उनका single shot में channel delete कर दिया है, तो इस चीज को ध्यान में रखिये, और अगर video informative लगी हो तो channel को like कर दिजेगा, video को भी like किदिगा, channel को subscribe कर दिजेगा, और साथ में घंटी का बटन जरूर दबा दिए, ताकि आपको channel के regarding कोई वीडियो अपलोड होती है तो उसकी notification मिल जाए, और मिलते हैं आपनी एक और नई वीडियो में इसी टाइप की informational thing लेके, तब तक के लिए टाटा बाई बाई बाई, जैह हैंत,